जश्न का शहर कोलकाता उत्सवों का महनगर 12 महीने 13 सेलिबरेशन्स और उत्सवों में सर्वस रेस्ट विश्व प्रसिद्ध दुर्गा पूजा चाय बस्टर की पूजा परिक्रमा है जारी आईए दिखाते हैं कुछ नए और विभन्द पंडाल स्वागत है आपका पूजा परिक्रमा पार्ट फोर में नवरात्र के तीसरे दिन मा चंदर घंटा और चतुर्थी के दिन मा कुश्मांडा की पूजा की जाती है जुकाम लग गई है और थोड़ा सा अगर आवाज में खरखराट हो तो उमीद है आप मैनेज कर लेंगे और मुझे माफ भी करेंगे मंगल भाई आपका नाइन डेज चैलेंज यह कसबा इलाका है और आरके चैटरजी रोड अधिवासी ब्रिंद इस कमिटी द्वारा इस पंडाल इस पूजा मंडप का निर्मान करवाया गया है काफी महनत वाला काम है एस यू कें सी कि जो पीढ़े जो मुढ़े जिने कहते हैं बैठने वाले होते हैं उनसे इस पंडाल का जो एंट्रेंस है उसका निर्मान किया गया है चोटे-चोटे बल्ब दिये गए काफी महीन कार्य है और काफी महनत काफी माथा पच्ची वाला काम है और यह आप देखिए जो गेहूं वगेरा जो जिसमें साफ करते हैं सूप जिसे कहते हैं उससे यह डिजाइन तैयार की गई है उसके चारों तरफ लाल पाड लगाई गई है बौडर दी गई है कपड़े का सूप का और मुढ़ों से बहुत ही काफी प्यारी डिजाइन बनाई गई है और उसके उपर से खुबसुरत लाइट्स पार लाइट्स मार दी गई हैं जिससे इसका रूप जो है वो काफी खिला हुआ निखर कर सामने है हाला कि डिजाइन को अभी भी फाइनल रूप फाइनल टच दिये ही जा रहा है काफी सारी चीज़े भी बाकी भी है आप देख सकते काफी बैनर्स लगने बाकी हैं इस्पॉंसर्स हैं तो उनका भी बैनर लगाना भी बनता है यह देखिए बहुत ही खुबसूर्ती के साथ और यह उपर से नीचे तक का व्यूद वैसे बता दू आपको यह मंदिर को इन्होंने कवर किया है और जो मंडप है वो इसके आगे जाकर अंदर की तरफ है वैसे यह कार यह देखिए बहुत करीने वाला काम है बहुत महनत वाला काम और यह मंदिर से ठीक सटा हुआ मुख्य मंडप ख़़ी अच्छी डिजाइन बहुत यह प्यारा लुक दिया है आरके चटरची रोड अधिवासी ब्रिंद कस्बा इलाके में है यह अगर आप आना चाहें कोलकता से हैं कोलकता साउथ कोलकता नौथ कोलकता जहां से भी हैं लोग दिवाने हैं जुनून लोगों का दुर्गा पूजा की पृति और यह है मा की मूर्थी अपने बच्चों के साथ मा गणेश जी मा सरस्वती दुर्गा मा मध्य में फिर महालक्ष्मी माता और कार्तिक जी पूरी गैलरी को याने आने और जाने वाली दोनों गैलरी को काफी मस्त सजाया है सिर्व बंगाली ही नहीं दुर्गा पूजा एक मात्र ऐसा उत्सव है जहां हर जाती संप्रदाए के लोग मैं बार बार बोलता हूँ और हर इनसान इसको फुल इंजॉय करता है इसका जो लुट्फ लेता है ये पंडाल भी बन ही रहा है और उपर राधा कृष्णी को जूले में बैठाया गया है निर्माना धीन है ये चल रहा है इसका निर्मान कार्य लेकिन जिसका निर्मान कार्य पूरा हो चुका है वो है लाल किला You heard it right but we are not in Delhi हम खड़े हैं कोलकता मेरी जान चीहां कोलकता के संतोश मित्र स्क्वाइर पूजा प्रांगन में काफी महनत मशक्कत और अनूठी माथा पच्ची का एक जीता जाकता उधारण है संतोश मित्र स्क्वाइर और आज नहीं वरन कई वर्षों से ये अपने लेवल को मेंटेन किये वे और एक अलग ही दुनिया बसाते हैं मा की प्रतिमाओं की तस्वीरे लेते हुए यहां आए हुए जितने भी दर्शनार थी है वो श्रद्धालू आप भी करें दर्शन माता जी के जै हो मादुर्गा सभी गीमनों कामनाय पूर्ण करें अब देखिए हम कहां कहां जा रहे हैं आपके लिए अगर आपको पसंद आ रहे हैं ये व्लॉग तो फिर बस वही हमेशा वाली ये की बात सब्सक्राइब कर लिजेगा चाइबस्टर को जिससे की हमारा होसला बढ़ेगा और होसला बढ़ेगा तो हम आप तक और भी एंट कितनी खूबसूरत कारीगरी और कितनी महनत मशक्कत लगती है कई-कई मजदूरों की महीनों की महनत है ये ये नकाशी और कारीगरी देखिए मतलब महनत और कारीगरी का एक नायाब नमूना है संतोश मित्र स्कॉयर अपने पंडालों पर करोडों ऐसे ही खर्चा नहीं करते हैं और ये है मेरे देश का प्यारा तिरंगा जीहां लाल किले पर फैहराता हुआ सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा और इस हिंदुस्ता का एक सबसे प्यारा शहर कोलकाता और यहां चल रही है Electrifying Monument Mapping खतरनाग प्रोजेक्शन देख पा रहे हैं आप अपनी स्क्रीन पर बंगाल की संस्कृति को एक नए आयाम तक पहुँचाने वाली शक्सियत हो या फिर हो कोई स्वतंतरता सैनानी सभी के सभी को यहां श्रद्धांजली के साथ साथ दर्शाया जा रहा है प्रोजेक्शन के माध्यम से अगर आप भी कोलकता से हैं तो संतोश मित्रे स्क्वाईर जरूर पधारे यहां आने के बाद आपका पूज़ा घूमने का उत्साह दोगुना हो जाएगा उद्धाटन के दिन ही दर्शक दिर्गा में इतनी भीड देखने के बाद कई लोग घबरा चुके होंगे लिकिन यहां सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम है और आप आराम से जब भी नौर्थ के अलकेटा पूज़ा घूमने का प्लाइन करते हैं तो या तो संतोश मित्र स्क्वाइर होते हुए या घर लोटते वक्त संतोश मित्रे स्क्वाइर होकर लोटे हैं क्योंकि संतोश मित्र स्कुएर के आसपास ही आपको और भी कई विख्यात पूजा मंडप देखने को मिल जाएंगे और जाने से पहले आपको बता देना चाहेंगे कि अगर आप भी कहानिया सुनने के शौकीन है तो अभी डाउनलोड करे कुकु एफेम को जहां आपको सुनने मिलेंगे हर फिल्ड की कहानिया है चाहें वो क्राइम स्टोरीज हो सस्पेंस भरी कहानिया हो या हो फिर किसी के बायोग्रफी पॉड्कास्ट और तीन हजार से ज़ादा आउडियो बुग्स अवेलेबल है कुकु एफेम पर चाय बॉस्टर फैमिली के लिए स्पेशल डिसकाउंट भी अविलिबल है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी इसके साथ साथ पूरी जानकारी भी तो कुकु एफेम को करे डाउनलोड और अपनी पसंदीदा कहानिया सुने कभी भी कहीं भी फिलाद आज के इस एपिसोड में इतना ही हम मिलेंगे अगले एपिसोड में लेकर कुछ और फैक्ट्स और कई पूजा मंडप के साथ तिल देन टेक वेरे बैसक आफ यॉसल्स बबाई झाल